हलो फ्रेंड्स आपका अमरी वेबसाइट टॉपरेग्जाम.com में बहुत-बहुत स्वागत है हम आपको यहाँ पे सरकारी नोकरी नेशनल हेल्थ मिशन में स्टाफ नर्स की भरती की अपडेट न्यूज बतानी जा रहे हैं नेशनल हेल्थ मिशन ने स्टाफ नर्स के 806,5 पदों पर भरती की लिए जारी किया नोटिएशन दस जून आभिदन की आखरी तारी नेशनल हेल्थ मिशन NHM असम ने स्टाफ नर्स के पदों की भरती के लिए नोटिशन जारी कर दिया है योग्य और इच्छू Candidates इन पदों के लिए 10 जून तक ऑफिशल वेबसाइट nhm.hasam.gov.in के जरीए आविदन कर सकते हैं इस requirement drive के जरीए कुल 896 रिक्तियों पर नीक्ति की जाएगी पदों की संक्या 800-6 में योग्यता आविदन करने वाले Candidates भारती नर्सिंग परिशल द्वारा मानेतर प्राप्त किसी भी नर्सिंग स्कूल संस्तान से पास होने चाहिए इसके अलावा B.A.C. नर्सिंग, G.N.M. कोर्स और असम नर्स बिडवाई और हेल्फ विजिटर्स काउंसिल के साथ रेइस्टर होना चाहिए आईउ सीमा इन पदों के लिए आविदन करने वाले Candidates की उम्र 31 मार्ट 2021 को 43 साल ते की गई है ज़्यादा जानकारी के लिए Official Notition देख सकते हैं ज़री तरीके आविदन करने की आखरी तरीक 10 जूम सेलेरी इन पदों के लिए सेलेक्ट वे Candidates को हर मेने 18,000 रुपे तक की सेलेरी दी जाएगी सेलेक्शन प्रोसेस इन पदों के लिए Candidates का सेलेक्शन, इंट्रिव, सेलेक्शन परिशा के आधार पर किया जाएगा ऐसे करें अपलाई इच्चुक और योग Candidates इन पदों के लिए Official वेबसाइट nhm.asam.gov.in के जरिए 10 जूम 2021 तक आविदन कर सकते हैं इस एक्जाम के तैयारी के लिए आप हमारी वेबसाइट TopperExam.gov भी वीजिट कर सकते हैं आशा करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आयोगी तो सुक्ली लाइक कीजे, सब इसे शेर कीजे धन्यवाद